कि आपको एकड़ेमी की सेशन पर हम लोग आज करेंगे इंकोर्प्रेशन ऑफ और सब्सिडरी ऑफ फॉरन एंटिटी तो आप एक सीएसों तो अगर आपको एक असाइंडमेंट आती है कि एक इंडियन कंपनिया इंडिया में कंपनिया आपको एस्टेबलिश करनी है जो किसी फॉरन एंटिटी की सब्सिडरी हो तो आसाइंडमेंट मोस्टली ऐसी आएगी राइट कि आपका क्लाइंट वो यह बोलेगा आपके पास आगे कि देखो मेरे फॉरन में कंपनी एंटिटी है उसका मुझे इंडिया में एक सब्सिडरी बनानी है वह भी होलियों सब्सिडर होगा आपका सबसे पहले हम एकंअ पैरम ले दें तो आप बताव कि वह क्या और कि सब्सेडर और बनाडाओक तो इक क्लाइन territe ने क्या बोला कि मुझे क्या करना है तो एक कट जो थे दी थी ना जी सर एक रो इंसर्ट कर दो चीक है और यहां पे एक बर वो असाइनमेंट कैसे आपको आई थी वो लिखो फिर उसके क्या-क्या पॉइंट से अपने अनलाइज करेंगे यह सर अच्छाइब हुआ थू नहीं है क्लिख बीडेंस अच्छाइब में आपको से अनुक्ही था तो इन अच्छा उनको ब्सक्राइब करने थी इंडिया में बीज्नेस अनलाइज कर दो लेडिया में अटी उन्पॉदी ना की अजैएज अन उन्में सब्सक्राइब करके उनको जादा होका फा यह सबसे पहले हम लोगों ने उनकी लिए निम रिजर्व सेकिंड स्टेज होगी पहले एक बार असाइन्मेंट लिखो लाइक की एक्स वाइज़ एनलसी टोल्ड यू टू दू सम्टिंग अब यह कहां पर थी इसके ब्रैकेट में लिखो कि कौन सा कंट्री था कि हुआ खुके ओर श्वाम्नेट टूces कर फिदेगाट य। थाु टर विवर्ग कि. तो आपको एक प्लाइंट ने यह बोला कि हम एक्स वाई जाडलन से हमारी है जो यूएस से में और हमको एक डॉबली एस बनानी है तो जब आपकी डिसकेशन हुई इसके नीचे एंटर मारो डिसकेशन पे जाओ उसी में अगर वो ये बोलते हैं कि मुझे इंडिया में विए विलियों उसब्सिडियरी अपसिबल नो at least one Indian resident director is required question type what was their first question what are what are the requirements what were they they're concerned when they came to you with this assignment so this was only their key what are the requirements of incorporating a company in india so what i told them was first and foremost we will require at least one registered office address proof and second we will require an indian director so okay what are the requirements okay sir thank you one registered office address proof and one indian resident director so moujie kya lagtar kya apne umse phele yee kyuni pucha ki aap kama kya karo ge aur wokam india me a loud actor haa sir sir yee pucha tha sir woh mujhe uh abhi mention karna bool ga hai haa ndalou nabhi sir okay okay so if you are merko merpa s aahe ka ka mujhe company incorporate karna hai to pahle to me puchhunga ki aap karthay kya or weather indian law me woh chi jahan per india me karna allowed haaqe naihi haa like agar woh bholi mujhe kaisi no khulna haaqe kya india me woh india me woh india me woh legal hai ki naihi or sir us me kitna percent fta lines aayenge na ake question ko aayenge like sifse penance ka question aya ki jobi my business karra ho woh bhi puchhe ga ki allowed haaqe ni haa we have to check haa if it is allowed in india abhi kaisita kartho sir hemare past list fma mail that means that means you have to check you have to check is का आंसर क्या हो गया एक काम को बोल कर दो आंसर को अन बोल रहे हैं ठीक है कोई भी अगर आदमी पूछेगा तो बिना पूछे कि काम करने लग गया कि आप मेरे को के वाइस तो इसलिए पहले अपने को यह देखना है कि इस पूरे प्रोसेस में क्या-क्या चेक पॉइंट्स है जो हमको काम लेने से पहले पूछना है तो यह आपका बेसिकली एफडी आई रूल्स लग जाएंगे यह कंपणी आपको यहां पर फिर यह भी देखना है कि जब यह कंपणी बने गी तो यह अनृस्टिड रहेगी और अगर एक रुपया भी आता है बाहर से तो वह एफडी आई हो जाता है फिर उसके बाद यह देखो थाड़ में है और क्या क्योंस्ट न होगा कि वेदर हंडर्ड प्रेसेंट इक्विटी वी कन कंट्रिबूट हम हो लिए और सबसेडरी बोल रहे हैं पर हम बना भी सकते हैं के नहीं बना सकते हैं अलाउड इन डाट सेक्टर और नॉट यह राइट यह कुश्चन भी आएगा तो इसका आंसर क्या है कहां से मिलता है यह सर एफ डी आई पॉलेसी चेक करना पड़ेगा अपन को करेंट लाइट ना यह सब चीज है अपने को लगेंगी यह सर यह सर यह सर अ अगला कॉश्चन यह भी पूछेगा कि मैं बिना कर सकता हूं कर सकते हैं अब यह डिपेंड करता है आपके थार्ड कोश्चन के आंसर पर यह सर अगर सुपोज वो डिस्ट्रिक्टिड सेक्टर है जहां पर एफडियाइए लावड ही नहीं है तो बिना आप्रूवल के आप जा नहीं सकते हैं आप आटमेटिक रूट में कोई चीज कवर नहीं है यह सर रूट तो यह भी कहा से चेक होता है फेमा यह उससे चेक हो करें है फिर फिर अब यह भी कोश्च्चन हो सकता है कि हम क्या बनाएं प्रइविट लिम्टिल बनाएं कि पुब्लिक लिम्टिल बनुट बनाएं यह सर अगर क्लोजनेट है तो अपन सजस्ट करेंगे क्लाइन को क्या प्राइवेट लिमिटेडी बिनाई और अगर आपको फ्यूचर में इश्यू करने है शेर्स पब्लिक को या पब्लिक फंडिंग चाहिए तो अपन फिर क्लाइन को यह सजस्ट करते हैं थिंग दू राइट यह सार तो इसका अंसर क्या रहेगा नीचे लेलो नेकर प्राइवेट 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 क्लाइव है करने हैं तो अंसर कि फ्राइवेट प्राइवेट buyers प्राइवेट हैं प्रेट उसके बाद एगला कोश्चिन क्या रहेगा इस दिर एनी मिनिमुम कैपिटल वी हैव प्रिवेस्ट सबसे पहले पूछते हैं आपका इंट्रॉक्शन दिया नहीं मैंने वह बाद में देख दों जी सर लोग अपना पूछेंगे को नहीं तो सर अभी तो मिनिमुम कैपिटल की रिक्वार्मेंट खतम हो गई है हुँ पॉर प्राइवेट कोई जी नहीं भी आएगी तो उसको चेक करके भी हम बता सकते हैं जुरूरी नहीं है कि हर कोशन का अंसर आना ही चाहिए जी है जी जी सर मेरे जैसे मत करना नहीं पता तो भी रस्ता बतावे करना है सब पब्लिक के लिए है क्या तो जी नहीं कि आपके बीचे है खोलो और बताओ रूल्स में रहेगा इनकॉर्परेशन में रहेगा किस में रहेगा सेवन्थ में सर इनकॉर्परेशन में होना चाहिए था आनीच है न सेवन्थ सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो इसका सिंपल मैं क्या पताना चाहरा हूं जुरूरी नहीं है कि हर चीज का अंसर हमें आना चाहिए जिसका नहीं आया अपने को सोर्स से देखके क्लियर करना चाहिए जो कोश्चन आपका है वह क्लाइट का रहे हैं जो कोश्चन आपका है वह क्लाइट का रहे हैं रहेगा कि क्या प्राइबेट में ही एक्जम्ट है कि पब्लीक में भी एक्जम्ट है तो यह अंसर अपने को लेना है है इस परेंट इस रेक्वार्मेंट है लोगी इन कोश्चन के टाइम में आपके दिवां में जो भी कोश्चन आ सकते हैं ना वी आव टू लिस्ट इट आउट है यह सब्सक्राइब और क्या कोश्चन आएगा यह सब्सक्राइब और अगर कोई बिजनस सेट आप करना चाहरा इंडिया में इंडिया में इंकॉर्प्रेट कमने बिकॉस एक्स्पेंसे और विल बी सेम नहीं दो चीज़ें एक लेलपी क्या हर चीज कर सकती है कि फस्टेंग फिर एललपी में क्या हंडेड़ प्रसेंट हर जगया पर इंवेस्मेंट अलाउड है यह दो अपने को देखना पड़ेगा तो यह कॉस्टिन का आंसर आपको एकदम क्लियर नहीं है जी मतलब यूरी टूडाउट की लेलपी में कम होता है इसमें ज्यादा होता है नहीं क्लाइंट आप उसके लिए डॉक्टर के पास जब आप जाते हो तो डॉक्टर यह बोले कि शायद आपको सरदर्द है शायद आपको कैंसर है तो उसी टाइम भाग जाओंगा नहीं चलेगा यह वेरी स्पेसिफिक वेरी यह टॉक्टिंग टॉक्लाइंट और वो तभी हो सब्सक्राइब आपको अपने सब्जेक्ट का पूरा पता होगा तो उसमें जब यह नहीं करते हैं जी ठीक है और क्या क्वेश्चन है एके क्लोस पर जाओ नेम क्लोस हो गया नेम के लिए अड्रेस में यह पूछे क्या हम फॉरेंड्रेस दे सकते हैं कि इंडियन अड्रेस चाहिए अपन ने पहले दे दिया है कि एक इंडियन अड्रेस प्रूफ होना चाहिए तो सर यह वाला क्वेश्चन अपना यहीं पर चला जाएगा कि इंडियन अड्रेस इंपॉर्डेंट है सर एक क्वेश्चन यह रहता है क्लाइंट का की वाट विल बीडा कंप्लाइंस कॉस्ट वो सेकिंड लास्ट मिलेंगे उसको उससे पहले अच्छा मुझे यह बताओ कि डिरेक्टर्स सबके सब फोर्नर्स हो सकते हैं क्या वैदर आल डिरेक्टर्स कैन भी फोर्नर्स नो सर सब्सक्राइब नीचे कोश्चन तो लिखो जी सर इसके बाद मैं पूछूंगा कि कहां लिखा है कैन भी इंडियन डिरेक्टर और सेकिंड लिए दो लो इस क्वेश्चिन को और इंडिरेक्टर्स और और उन कि इंडियन डिरेक्टर्स सारे इंडियन हो सकते हैं जिसका अंसर अभी आपको एकदम रेड़ी है वह आंसर लिखो जिसका नहीं है उसको हाइलेट करके रुखो हम निकालेंगे end of the session हर एक का अंसर होगा अपने पास क्या अंसर है प्राइमा फेसी क्या अंसर है अपका सब प्राइमा पेसी तो यह है कि ऑल इंडियन तो देफिनेटली हो सकते हैं पर आल पॉरेनर्स नहीं हो सकते हैं क्योंकि सर्व यह प्रोविजिंस में लिखा हुआ है कि एट लीस्ट वन इंडिया अभी के लिए लिख दो कि एट लीस्ट वन शुड़ बी इंडियन डिरेक्टर फिर हम चेक करेंगे इस चीज़ का हुआ है क्योंकि आप एक वोली और सब्सिडिरी बना रही हो तो नोमिनी डिरेक्टर जिनोमी शेरोल्डर कैन बी आउट फॉर्णर कि अबी मिनिमम अभी अभी समझो प्राइवेट लिम्टिड कम नहीं है तो दोर चाहिए एक लेल सी जी तो वेजर लेल सी कैन भी शेरोल्डर तो जो नोमिनी है वेदर डैट नोमिनी कैन भी ए फॉरिन परसंट नोमिनी शेरोल्डर एट भी ए फॉरिन के इंडियन नोमिनी चाहिए और एंडिवीजियो लोगा सर परसंट भी चलेगा ना परसंट निवाजे आपको बताना है क्या आइसर इसका तो यह दिन नमीनी शेर होलडर कैन बीड पर्सन बिकास कमशने जाट नेवर रस्ट्रिक्ट शेर होल्डिंग जस लाइक तर्ष पर देरेक्टर्शिप देर लिए टीज वन इंडियन डिरेक्टर शाल भी देर तो अल दे डिरेक्टर अल दा शेर होल्डर्स कैन बीड वरिनर्स ओके चिकर यह इस इट कैन वी ठीक है आल कैन भी फॉर्म अब यह वह पहली मिटिंग चल रहे है जहां पर कॉश्चन पर कॉश्चन पूछे जा रहे हैं आप अगला कॉश्चन आ गया कि इस बटार दा अधर कंप्लाइंस वी हैव तो डू फॉर इंकॉर्परेशन ऑफ कमनी ओडिटर्स या क्या क्या लगेगा यह से सबसे पहले यह होलिओन सबसेड़ी है विच इसके बाद फिर हमको कुछ-कुछ-पॉर्म्स फाइल करने होंगे जैसे विदिन बनेटी डेस हमें आ एंची ट्वेंटी ए फाइल करना है कि जनली वट इस दा ब्रोड प्रोसीजर ए फर कंप्लीटिंग दा प्रोसेस्ट आफ इनकोर्प्रेशन उस डिटेल में नहीं जाना एक एक लाइन में एक लाइन में वाइस इसका इसका उनके वर्ट कि लिशा हाव तू बिगिन विद नौ विए कन्विस्ट विए सब्सक्राइब गिवसे ब्रीफ आउटलेंग इन फाइव मिनुट्स की वट आर दा रोट स्टेप्ट विए विए विल बी अबल तो है वर कंपनी इन इंडिया सो आप उनको क्या सुझेस करों मैं क्या बोलोगी क्या करना ओके पर बीच में इन दोनों के बीच में मुझे क्यों ऐसा लगता है कि एक स्टेप मीसिंग है करेंगे और आपने मुझको बोला एक लिस्ट वन इंडियन अड्रेस होना चाहिए तो वह कैसे होगा अगर आप सीधा फॉर्म भरने लगो गए तो उसमें अड्रेस कौन सा डाल तो सारा ओके वी हब तो अर्रेंज वाल लुपर वर्क पेपर वर्क हां लाइन से चलो क्यों कि यह एंडिंग मना यह जो आप लिख रहे हो ना बात में इसको नीचे हैं बना कि उसके क्या क्या लगेगा हम लेंगे कर लेंगे सर इस डॉक्यमेंट को लिस्ट आउट करना या अभी नहीं वह नीचे जब स्ट्राइब में बात ओरें आत्र यह दियुक्ति की मिटिंग अगर सम्झा समय क्या क्या है उप만 तो आप क्या बोलोगे हमको नेम करना तो उसके आप क्या लिखोगे एट लीस्ट टू नेम्स बता दो एट लीस्ट टू नेम्स टू आस्ट ठीक है वी है तो अरेज़ दी आल डाकुमेंट रिक्वाइब ब्रोड में लिखो कि यह आल डॉकुमेंट किस कंटेक्स में अल डॉक्यूमेंट्स लाइक रजिस्टर आफस प्रूफ अब यह किसका होना चाहिए इंडियन यह इंडियन कहा इडेंटिफाई वा प्रूसीजर में तो चाहिए तो सबसे बहुत है आप पहले अपना एक इंडियन परसन फाइंड आट करों फस्ति इसे पहले फ्रस्टि यह किया करोगे नाम अप्लाइब करोगे सामने पूछोगे कि आपका है कि वो भी हमें अरेंज करना है हाँ तो इंडियन इंडियन अजेंट या रिप्रेजेंटेटिव इडेंटिफिकेशन अफ इंडियन रिप्रेजेंटेटिव तो यह आपके केस में कैसा हुआ था इंडियन इंटिफिकेशन के बारे में उन्होंने खुदी नाम दिया सरी इनिशेली तो क्लाइन का ऐसा था कि भी बोथ दा हस्बेन वाइफ और फॉरिनर्स तो वो जहा रहे थे कि वो दोनों ही डिरेक्टर बन जाएं पर डाट सिंस आट वस नॉट अलावड तो इनका एक रेसिटेंस भी था यहां पर गुच रात में तो उन्होंने उसी को अड्रस प्रूव दे दिया था तो इन्या प्रसेंशाल वी अडिन्टिफेट जो कोडिनेट करेंगा सब जिसके साथ आप कोडिनेट करोगी मोस्ट नी फिर आप उनको बोलोगी कि हमको नेम रिक्वारिट डॉकुमेंट साब बोलोगी कि मैं डॉक्मेंट की लिस्ट आपको भेजहूंगी तो आप से पूछेगा कि किस टाइप के डॉकुमेंट है तो इसको ब्रॉड आइडिया दोगी यह क्या डॉक्वाइच है यह क्या है कि वाइसी प्रूफ है ना और यह सिर्फ पहली मीटिंग के कंटेक्स में मैं पूछ रहा है और सर कुछ डॉक्युमेंट्स अपने अपने प्रिपेर करेंगे जो उन हो गया सर यह दोनों का लगेगा ओफ लल्सी एंड इंडिविज्विज्वाल्स अलसो ओके सेकेंड लिए अब इसके बहुत लोगी चलो नेम अप्रूवल हो गया रिजिप्ट ओव नेम अप्रूवल लेटर ब्रॉट्स लिख रहे हैं इस जिस अभी इससे बहुत प्रूप् क्लин करेंस है फिरिज्विज्विज्विस्वर्स दॉट्स लिए डिज्व को पॉस्ट में अप्रूवल है आपने क्या किया था अपको नंव अगया आपपना अपना सोच के बता आपको नाम विल्लगी तो अपनी क्या किया था करना स्टार्ट कर दिया था ताकि से रपास्टाइल हो सकें या अगर दिखो कि आप यह मान के चलो कि जो भी एक देख रहे ना उनको नहीं पता है क्या करना तो पहले तो ब्रोड चीक हो कि अपने लोग सी एस लोग है आप एक बार हिंट दो के वह आगे कि सारे डॉक्मेंट बना लेगे कर लेकर उनको एक तो सीक्वेंसिंग मालूम होने चाहिए सीक्वेंस चाहिए एक साथ प्रप्पेरिंग यहनों ने रूल चेंज किया गया पहले पहले दो लोगो में तो अब लोग में 40 मिनिट्स दे रहा है है हाँ सर लेकिन अच्छा अगर हम मीटिंग कर तो हो जाता क्या हाँ क्योंकि आप पहली बार कर रहे थे पहले बार कर रहे थे आइंसी नाइन हो क्या रेजिलूशन हो क्या रेजिलूशन फॉर ऑथराइसिंग डिटेल माझ जा जनरल बोले रेजिलूशन हो क्या इसके बाद यह तो सबसे पहले करते हैं तो सबसे पहले करते हैं यह नेम अप्रूवल कैसे हो जाएगा जब तक अब रेजिस्ट्रेशन नहीं कर आउगी साइट का डिया सी को अब पोस्ट नेम अप्रूवल के बीच में आप डालो पूछो ना ऐसे क्वेशन पूछ सकता हूँ क्योंकि मैं ऐसे क्लाइंट बात करूँगा तो मैं पूछूँगा कि यह कब करना है जी से हां तो नेम रिजरुशन के पाद एक एंटर मारो और महां पर लिखो कि हमको डिजिटल स्की नेचरस लेने और रिजिस्ट्र करने हैं है क्लास थ्री वह भी अब तो सब अगए अब यह अग्या अब यह जैनली अगर कोई पूछा कि डिजियरुइचर की कोश्ट्र की क्या पड़ती है तो डिपैंड करता है हजार रुपे से शुरू हो के दो हजार तक परसेंड टू परसेंड करता है लेकिन रिजनेबल है र पारह सो तीरह सुर रुपे में आपको डियसी मिल जाना चाहिए दो साल के लिए है क्योंकि जितनी बड़ी फर में ज्यादा चार्ज करेंगी छोटी अजार से शुरू हो जाता है अब यह प्रोक्यूर करना इसको रिजिस्टर भी करने अब आट करें मैं थोड़ा कन्फ्यूज होगया हो यहां पर क्यों क्यों कि सब्सक्राइबर तो कम्पनी में किसका डियसी लो सर कंपनी में ऑफ्राइज रिप्रेजेंटेटिव कलेंगे तो ब्रेकेट में जा था सब्सक्राइबर के की ऊटराइज रिप्रेजेंटेटिटिव ऐलेंटीव आफ एलेल सी प्रस नौमीनी रइट यह तो कर रही है ना यह सार सब्सक्राइबर्स का लगेगा अगर आएंसी नाइन फिजिकल में नहीं जा रहा है तो और सर जो एप्रिकेशन का लगता है एक हम कहां पर हो कि हमको कितने लगेंगे लगेगा लगेगा प्लस जो डिरेक्टर डॉमिनेट होने वाले आप यह मानों कि सब का हम ले रहें क्योंकि तो अगर दो डेरेक्टर रख रहेत हैं तो ले सकते हो लेकिन दो डिरेक्टर लिया तो एक की अपाइंटमेंट दूसरा कर सकता है दूसरे की पहला कर सकता है अचिए अभी ऐसे क्या बिजनेस यूजर रिजिस्टर करना अपड़ेगा तब चैंज हो गया अभी रिजिस्टर यूजर अलग होगे हैं अब बिजनेस यूजर अलग होगे है हुए हुए है यह सब्सक्राइब करेंगे जो आपको उसके लिए लगने अब फाइल क्या फॉर्म्स करने जिससे हमारी एप्लिकेशन सब्मिट होएगी ओके करेंगे अब बन्दो बाद रिज्वैंड करने जी सर श्पाइस ब्लस एचाइल प्रू हुँ हुँ and